Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi creative channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो शेयर करने वाली हूँ, वो भी है नेचुरल ब्यूटी से लेके। तो मैं नेचुरल ब्यूटी आप सभी देख के समझ ही गए होंगे। ये पपीता को देखिए कि मैं नेचुरल ब्यूटी क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि जब आप बाहर से महंगी महंगी face pack महंगे महंगे क्रीम लगाते हो, उसकी जगह आप ये papaya face pack बना के लगाइए। आपके चेहरे पे जैसी भी प्रॉब्लम हो, कोई सी भी प्रॉब्लम हो ना, तुरंत ख़त्म हो जाने वाली है। जैसे आपके चेहरे पे झाइयाँ पड़ चुकी है, झाइयाँ आप सभी को पता है कि आप कई तरह की क्रीमें ट्राई कर चुके होंगे, जब भी वो नहीं मिटी होगी। और जैसे डार्क सर्कल है वो भी बहुत बेकार लगते हैं हमारे चेहरे पे। तो और जैसे कालापन है, ब्लैक स्पॉट है, हाथ पैर बहुत ज़्यादा काले हो चुके हैं, जैसे आपकी स्किन नहीं है उससे ज़्यादा आपके हाथ पैर काले पड़ चुके हैं। और सनबर्न की प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे हम बाहर घूम के आते हैं सनबर्न की प्रॉब्लम हो जाती है, गर्मी आने वाली है, तो इस तरह की प्रॉब्लम आपको आगे फेस भी करनी पड़ेगी। तो उसके लिए मैं बहुत ही अच्छा सा face pack तैयार करने वाली हूँ। और आपकी डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है ना, उसके लिए भी मैं अलग से एक face pack आपको बनाना बताऊँगी और उसको अप्लाई करिएगा आप रोज़, आपके जो डार्क सर्कल है ना बिल्कुल रिमूव हो जाने वाले हैं, आप छुटकारा पालोगे उससे। तो आपको क्या करना है, इसका बीज भी आपको यूँ लेना है, इसका छिलका भी। तो इसका छिलका है जो भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो गाइस इनको फेंकिएगा मत, छिलके को आप डस्टबिन में फेंक देते हो ना, उसकी जगह आप इसका face pack बना के लगाइए, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। इसमें एक ऐसा एंजाइम होता है, पेपिन एंजाइम होता है, जो जैसे इसके गीदे में होता है ना, उससे ज़्यादा इसके छिलके और बीज में होता है। तो हमारे जैसे स्किन को बहुत ज़्यादा ब्राइटनेस करता है, बहुत अच्छी स्किन आपकी हो जाने वाली है। जैसे आप पचास की उम्र के लग रहे हो ना, लग लग रहे हो तो आप पच्चीस की उम्र के लगने लगोगे, इतनी जल्दी आपकी स्किन ग्लोइंग करने लगेगी और इतनी अच्छी सी जवा आपकी स्किन हो जाएगी। तो गाइस मैं ऐसे ही नहीं बोल रही हूँ, आप पूरा रिजल्ट देखिएगा और स्किप कर करके मत देखिएगा। स्किप करके देखोगे तो फिर आपको वो रिजल्ट नहीं मिलने वाला, क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप अच्छे से आपको बताने वाली हूँ और कितने दिन इसको लगाना है, किन किन को लगाना है और कैसे लगाना है, ये सब मैं पूरा अच्छे से स्टेप बाय स्टेप बताने वाली हूँ। तो देखिए गाइस मैंने छिलके सहित ही इसको काट के रख लिया है और ये मैंने अलग से गीदा निकाला वो क्यों निकाल रही हूँ और इसको मैं कद्दूकस कर रही कर रही हूँ। तो ये कद्दूकस करके क्यों रख रही हूँ आपको आगे पता चलेगा। तो ये एक मैं अलग से face pack बना रही हूँ और जो मैंने छिलके सहित काट के रखा है ना पपाया को, उसका अलग से face pack बनाऊँगी। तो दो तरीके से बनाने बना लेना है। यदि आपके डार्क सर्किल प्रॉब्लम है तो उसके लिए थोड़ा अलग बनाना पड़ेगा, क्योंकि उसका लिक्विड फॉर्म में आपके आँखों के नीचे आपको लगाना है और ऐसे और कोई चीज़ इसमें नहीं मिलानी है और एक चीज़ और मिलानी है वो मैं आगे आपको बताऊंगी। तो आपके इस तरह की डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है ना, तो आप ये वाला face pack बनाइएगा जो मैं बना रही हूँ, इस टाइम बना रही हूँ, तो वो बनाइएगा। आप डार्क सर्कल हो रखे हैं तो आप रोज़ इसको अप्लाई करिएगा, जब भी आपको टाइम मिले, शाम या सुबह जब भी आपको टाइम मिले तो ये face pack ज़रूर यूज़ करिएगा। तो इसको अप्लाई कैसे करना है वो मैं आगे बताऊँगी और अब इसमें क्या इंग्रेडिएंट मिलाना है वो भी मैं बताने वाली हूँ। तो गाइस पूरा वीडियो देखिएगा जब भी आपको समझ में आएगा, क्योंकि मैं अच्छे से स्टेप बाय स्टेप समझाने वाली हूँ।
तो ये मैंने इसको कद्दूकस कर लिया है और ये इसका प्लप है ना बहुत ही ज़्यादा काम का, हमारी स्किन को ब्राइटनेस देने में बहुत ही अच्छा काम करेगा और आपकी स्किन है ना हीरे की तरह चमकने लगेगी। तो सेकंड इंग्रेडिएंट मैं क्या ले रही हूँ, टमाटो। टमाटो आप सभी को पता है कि हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है, तो टमाटर लीजिएगा। यदि आप टमाटर नहीं लेना चाहते हो तो आप नींबू भी यूज़ ले सकते हो, लेकिन नींबू है ना जो हर किसी के चेहरे पे सूट नहीं करता है, वो रेसेज पड़ जाते हैं, कई इनके चेहरे पे इस तरह की प्रॉब्लम हो जाती है, हर किसी के वो सूट नहीं करता है। तो आप ये टमाटो यूज ले सकते हो। टमाटो है जो रिएक्शन नहीं करता है। एक बार आप यदि आपके चेहरे पे पपाया भी सूट नहीं कर रही हो ना, तो एक बार आप चेक ज़रूर कर लीजिएगा, थोड़ा सा लगा के चेक कर लीजिएगा, नहीं तो आपके चेहरे पे ज़्यादा रिएक्शन हो सकता है। इसलिए आप पहले लगाने से पहले चेक ज़रूर कर लीजिए और डॉक्टर से आप एक बार सलाह ज़रूर ले लीजिए। ऐसे आप अपने चेहरे पे कुछ भी यूज़ मत करिएगा, लेकिन नेचुरल चीज़ है, नेचुरल से जल्दी से ये प्रॉब्लम होती नहीं है। लेकिन जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, उनकी ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो एक मैंने face pack बना के रख लिया, वो आंखों के डार्क सर्कल के लिए आप पूरे फेस पे भी लगा सकते हो, लेकिन मोस्टली आप आंखों के नीचे लगाना चाह रहे हो तो उसके लिए मैंने वो बना के रखा है। और सेकंड जो मैं face pack बना रही हूँ वो है जैसे आप अपने फेस पे, पूरे फेस पे अप्लाई करो या अपने हाथ पैर पे अप्लाई करो। हाथ पैर आपके बहुत ज़्यादा काले काले और जैसे आपकी स्किन काली नहीं है ना, उससे भी ज़्यादा काली पड़ चुकी है, आप वो बहुत ज़्यादा परेशान कि हम इन हाथ पैरों को किस तरह से सुंदर बनाएं, तो उसके लिए मैं face pack बनाने वाली हूँ। तो सेकंड इंग्रेडिएंट मैंने इसमें डाला है चीनी। चीनी इसी टाइम डाल देंगे ताकि इसके साथ ही पिस जाए। यदि आप पिसी हुई चीनी ले रहे हो तो बाद में डाल दीजिएगा। और एक आधा टमाटर मैं इसमें काट के डाल दूँगी। टमाटर इसमें काट के डाल दे रही हूँ क्योंकि खटाई इसमें और मैंने कुछ भी नहीं डाली है। तो टमाटर आप सभी को पता है कि ब्यूटीनेस के लिए बहुत ही अच्छा होता है, तो टमाटर भी मैंने इसमें काट के डाल दिया है। और ये तीन चीज़ें मैंने इसमें डाली है, तीन चीज़ है पूरी मिला के, और इनों को मैं पीस लूँगी, बिल्कुल फाइन से इसका पेस्ट बना लेना है। तो ये देखिए गाइस, मैंने पीस लिया है और इसके बीज भी यूज लिए हैं, छिलका भी लिया, कुछ भी मैंने इसमें नहीं फेंका है। तो ये सभी को हमने पीस लेना है। ये मैंने पीस लिया अच्छे से, इसका बहुत ही अच्छा सा पेस्ट बन गया है। अब मैंने और इसमें एक इंग्रेडिएंट डाला है बेसन। बेसन आप सभी को पता है कि हमारे चेहरे को निखारने का बहुत ही अच्छा सा ये काम करती है। तो ये और इसमें और कुछ नहीं डालना है और ये हमारा face pack बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। अब इसको लगाना कैसे है, कैसे लगाना है और कैसे इसको हटाना है चेहरे पे, कितने दिन लगाना है, ये सब मैं आगे आपको डिटेल में बताने वाली हूँ। तो देख सकते हो गाइस, ये मेरा face pack बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। तो दोनों face pack मैंने बना लिए हैं। जिसके डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है ना, तो उसके लिए या ना भी होना, जब भी आप ज़रूर बनाइएगा, आपके चेहरे पे और भी अच्छी सी निखार आने वाली है। तो इसलिए दो face pack ज़रूर बना के रखिएगा साथ में। तो देख के देख सकते हो गाइस, ये मैंने डार्क सर्कल के लिए बनाया था ना, उसको सबसे पहले मैं अप्लाई करने वाली हूँ। तो इसको सबसे पहले अपने चेहरे पर अप्लाई करिएगा, आंखों के आसपास सब तरह से इससे मसाज करिएगा, पूरे चेहरे पे इस तरह से मसाज करनी है। जैसे हम मार्केट में जाते हैं, पार्लर जाते हैं तो पार्लर जाते हैं तो पहले वो फेस पे क्या है कि मसाज करती हैं, कई तरह की सीरम लगाती हैं, उससे मसाज करती हैं तो हमारा चेहरे पे ऑटोमेटिक ग्लो आ जाता है। क्योंकि इस तरह से मसाज करने से ऑटोमेटिक आपके चेहरे पे जो मसल्स होगी ना अच्छे से खि-, आ, मतलब काम करने लगेगी, एक्टिव हो जाएगी और आपका चेहरा ऑटोमेटिक ही चमक आ जाएगी चेहरे पे। तो इस तरह से आप ज़रूर करिएगा। मैं इससे अच्छे से मसाज कर ले रही हूँ, आँखों के आसपास पूरे चेहरे पे इससे मैं अच्छे से मसाज कर ले रही हूँ। तो देखिएगा इसे अभी मेरे देखिए कितना ग्लो चेहरे पे आ गया है। पहले कैसा चेहरा नज़र आ रहा था और अब देखिए कितना अच्छा शाइनिंग मेरा चेहरा कर रहा है। तो ऐसे ही गाइस आपका चेहरा भी करने वाला है और बहुत ही सुंदर आप लगने वाले हो। और ये face pack अब आपको इसको हटाना नहीं है, इसको धोने नहीं जाना, आपको इसके ऊपर ही आपको इस face pack को अप्लाई कर लेना है। तो ये face pack भी मैं इस पर अप्लाई कर ले रही हूँ और फिर बाद में इस face pack को लगाना कितने टाइम है वो लगाना है आपको, इसको सूख जाने तक आपको इसको लगाते लगाए रखना है, जिससे बिल्कुल ड्राई हो जाए आपके चेहरे पे, जब तक इसको लगाए रखना है। और आपको बोलना हंसना बिल्कुल भी नहीं है, ताकि नहीं बोल हंसोगे तो आपके रिंकल्स भी पड़ सकते हैं। तो देख सकते हो गाइस मैंने पूरे फेस पे और गर्दन पे भी लगा लिया है और अब इसको जब तक सूख जाएगा ना, जब तक मैं इसको लगाए रखूँगी। तो देख सकते हो गाइस ये मेरा बिल्कुल सूख चुका है, मैं उंगली लगा के भी आपको दिखा रही हूँ तो बिल्कुल मेरा सूख चुका है। अब मैं क्या कर रही हूँ, आधा टमाटर ले रही हूँ। तो ये ऐसे धोना नहीं, सिंपली टमाटर से पहले इसे मसाज करनी है। टमाटर में अंदर इसमें रस होता है तो उसके द्वारा इसके पे ऊपर ही face pack लगाया ना सूख गया, उसके ऊपर ही मसाज करनी है। मसाज करने का भी काम हो जाएगा और हमारे चेहरे में बहुत ही अच्छा सा ग्लो आ जाएगा। तो इस तरह से open porce की प्रॉब्लम होगी आपके चेहरे पे, open porce की प्रॉब्लम होगी, dark spot की प्रॉब्लम होगी, तो बहुत ही जल्दी आपकी ठीक हो जाने वाली। एक बार आप इस तरह से face pack को लगाइए और जो मैं पूरे स्टेप आपको बताई हूँ पूरे फॉलो कीजिएगा। तो अब देख सकते हो गाइस मेरा चेहरा कितना गुलाबी गुलाबी और मैंने धोया भी नहीं है चेहरा, कितना सुंदर नजर आया, कितनी अच्छी चमक आ गई मेरा चेहरा पहले कैसा था अब कैसा है, देख सकते हो गाइस। तो मैं तो गाइस जो मैंने स्टेप फॉलो किए हैं वो पूरे आप इस तरह से स्टेप फॉलो करोगे ना तो आपका चेहरा भी इसी तरह से एक बार में इस तरह से ही बिल्कुल ग्लो करने लगेगा, बहुत ही अच्छे से शाइनिंग करने लगेगा। और एक बार ही मैंने ये करके देखा है, आप सप्ते में तीन दिन लगा कर देखिएगा आपके चेहरे की झाइयाँ या डार्क सर्कल कुछ भी होंगे ना बिल्कुल रिमूव हो जाने वाले हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरे वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ video को लाइक करने में कंजूसी मत करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, बाय एंड टेक केयर।